Hello everyone, welcome back again to your Hindi online class of class third. Students, up to chapter 5, revision was over. Now today we will start chapter number 6. Chapter number six में कहानी दी गई है एकता की शक्ति। बच्चों, इस कहानी को आप पहले पढ़ चुके हैं। इसमें आपस के सहयोग को और एकता को एक जंगल की जानवरों की पशु पक्षियों से भरपूर जिसमें है, जिस जंगल में जानवर हैं उनकी और एक बुज़ुर्ग पेड़ के माध्यम से इस कहानी में समझाया गया है कि एकता बहुत बड़ी चीज़ है और एकता में बहुत शक्ति है। आपने पढ़ा, जंगल में बहुत सारे जीव जंतु रहते थे। जीव जंतु के साथ साथ पेड़ बहुत सारे थे वहाँ पर। एक दिन अचानक वहाँ पर कुछ कुल्हाड़ियाँ मिली। कुल्हाड़ी मिलने से सभी पेड़ नाराज़ हो गए, परेशान हो गए और बहुत ज़्यादा दुखी हो गए। और जब बात जंगल के सबसे बड़े बुज़ुर्ग पेड़ तक पहुँची, जो बहुत ज़्यादा समझदार भी था, उसने बहुत दुनिया देखी थी, उसने क्या सुझाया कि अभी तो खाली कुल्हाड़ियाँ ही हैं, उनमें बेंट नहीं लगे, यानी हत्ते नहीं लगे हैं। तब जाकर पेड़ों की थोड़ी सी जान में जान आई, उन्होंने इतना की सांस ली और क्या कहा कि खाली कुल्हाड़ियाँ हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, वह तभी हमें नुकसान पहुँचा सकेंगी जब हमारी जात का कोई उनसे जाकर मिल जाए। जब तक हम में से ही कोई एक भेदी बनकर उनका सहयोग ना करे तब तक वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो पेड़ों ने कहा, हम हमेशा से एक हैं, एक रहेंगे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे, अपनी एकता को हम बिखरने नहीं देंगे, टूटने नहीं देंगे। तो इस प्रकार से उनके सभी के चेहरों पर, सभी के, सभी पेड़ों के चेहरों पर मुस्कान दौड़ गई और उन्होंने बुजुर्ग पेड़ को सही राह दिखाने के लिए धन्यवाद दिया और तय कर लिया अपने बीच की एकता को किसी भी कीमत पर टूटने नहीं देंगे। बच्चों, हमारा समाज भी इन्हीं पेड़ों की तरह है, इसमें भले ही कुछ कमजोरियां हों, परंतु एकता के बल पर ही हम उन पर विजय पाने में कामयाब होंगे। ऐसे में ध्यान रखना चाहिए कि विभिन्न वर्गों के प्रति जिस समाज में जो भी लोग रह रहे हैं, आपस में एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए, आदर करना चाहिए और सभी की भावनाओं की कद्र करना चाहिए। ठीक है, तो इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है? एकता सबसे बड़ी शक्ति है। आइए अब देखेंगे इसकी एक्सरसाइज। सबसे पहले शब्द अर्थ। एकत्रित, इकट्ठा, बुजुर्ग, बूढ़ा, बैंट, हत्ता, इत्मीनान, निश्चिंतता, भेदी, फूट डालने वाला, भंग, तोड़ना, बसेरा, रहने की जगह, अस्तित्व, मौजूद, मौजूदगी। नेक्स्ट है प्रश्न उत्तर। पशुओं को पेड़ के नीचे क्या मिला? पशुओं को पेड़ के नीचे कुल्हाड़ियाँ मिली। कुल्हाड़ियों को देखकर पेड़ों के चेहरे पर क्यों हवाइयाँ उड़ने लगी? First you will write from the question.
कुल्हाड़ियों को देखकर पेड़ों के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी क्योंकि उन्हें लगा अब उनकी सुख शांति खत्म होने वाली है। थर्ड, बुज़ुर्ग पेड़ कैसा था? बुज़ुर्ग पेड़ बहुत ऊँचा और मोटा था। बुज़ुर्ग पेड़ ने कौन सी मुख्य बात पर ध्यान रखने को कहा? बुज़ुर्ग पेड़ ने कहा, तुम सिर्फ़ अपनी एकता का ध्यान रखो। यहाँ तक आपका हो चुका था बच्चों। Now see the next exercise. निम्नलिखित कथनों में से जिन कथनों को बुज़ुर्ग पेड़ ने कहा हो, उसके सामने बुज़ुर्ग पेड़ और अन्य के सामने परेशान हाल पेड़ लिखिए। तो देखिए बच्चों, पहला सेंटेंस बुज़ुर्ग पेड़ ने कहा था, दूसरा परेशान हाल पेड़ ने, तीसरा भी परेशान हाल पेड़ ने और चौथा और पांचवा दोनों सेंटेंस बुज़ुर्ग पेड़ ने कहे थे, है ना? ये वाले जो सेंटेंस लिखे हुए हैं, पढ़ेंगे आप इसको एक बार। नेक्स्ट पेज पर देखिए, मैचिंग दी गई है। सूखे पत्ते, बुज़ुर्ग पेड़, घना जंगल और सही सह, सही रहा, सॉरी। नेक्स्ट उदाहरण के अनुसार समझिए और लिखिए। एकत्र प्लस इत एकत्रित, विस्तार प्लस इत विस्तारित, पीड़ा प्लस इत पीड़ित, व्यथा प्लस इत व्यथित, चर्चा प्लस इत चर्चित। उसके बाद है वर्तनी शुद्ध करने वाले शब्द। देखिए कुल्हाड़ियाँ इस प्रकार से लिखा जाएगा, एकत्रित इस प्रकार, बुज़ुर्ग इस प्रकार और बुराइयाँ इस प्रकार। अब है मौखिक प्रश्न उत्तर। पेड़ हमें क्या क्या प्रदान करते हैं? ऑक्सीजन, फल, फूल, मसाले, दालें, लकड़ी और अनाज आदि। बरगद के पेड़ की आयु लगभग कितनी होती है? 150 वर्ष। कश्मीर का कौन सा फल प्रसिद्ध है? सेब। पेड़ काटने से क्या क्या हानियाँ होती हैं? हमें शुद्ध वायु नहीं मिलती, गर्मी बढ़ती है और वर्षा कम होती है। नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज पर बच्चों ये वाला वर्क हमने आपको होमवर्क में दिया था, आशा है आपने कर लिया होगा। उसके बाद देखिए नीचे दिए गए पेड़ों को पहचानिए और इनके नाम लिखिए। ये भी आप कर चुके हैं। पहला पहला पेड़ बरगद का है, दूसरा आम का, तीसरा पेड़ नारियल का और लास्ट वाला पेड़ इसमें चौथा केले का है। एक एक्सरसाइज और थी इसमें जो आपको होमवर्क में दी गई थी। अपने माता पिता के सहयोग से गमले या बगीचे में एक पौधा लगाइए और उसको मनपसंद कोई नाम दीजिए। तो बच्चों रिवीजन आपका कंप्लीट हो गया है। होमवर्क में आपको इसकी लर्निंग करनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, thank you.